इस वीडियो में हम बात करेंगे G O I versus S K N dream eleven stats plus info यानी गयाना अमेजॉन वॉरियर्स और Saint Kitts and Nevis Patriots के बीच में, जो आज आपको मैच खेला जाता दिखेगा सेमीफाइनल टू cpl 2021 का। अब दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो आपने सबसे पहले क्या करना है, टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना है। अब टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना क्यों है, क्योंकि वहाँ पर टॉस के साथ साथ आपको क्या बल्लेबाजी क्रम रहने वाला है, हर चीज़ मैं आपको इन्फॉर्म करता हूँ। इससे आप बेस्ट से बेस्ट खुद पर रिलाई करके टीम बना सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और टॉप के कमेंट में भी दे रखा है। एक लाख सत्तर हज़ार लोग जुड़ चुके हैं। आप भी ना ऐसा करें कि बिल्कुल जुड़ने में संकोच करें, बल्कि फटाफट जुड़ जाएं। यूट्यूब पे जिससे सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, ताकि आने वाले मेरे आईपीएल के वीडियोस जो हैं वो आपको ज़रूर मिल जाएं और आप वो देखेंगे, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसलिए आपने क्या करना है, बेल आइकन को दबा के प्रेस कर देना है, नोटिफिकेशन बेल करेंगे तभी आपको सब्सक्राइब करने पे वीडियो नोटिफिकेशन आएगा। अब वेन्यू वही है, Warner Park Basseterre, Saint Kitts, neutral wicket है, रन मेकिंग ज़्यादा अच्छा रहना चाहिए, एक फ्रेश विकेट यहाँ पे यूज़ होना चाहिए, यानी कि जो सबसे कम अभी तक यूज्ड पिच है तीनों मैचेस में मोस्ट लाइकली वो यूज़ होना चाहिए और मेरे हिसाब से वो सेंटर विकेट होगा। बाकी मैच वन के बाद जो आज का पहला सेमीफाइनल है बहुत कुछ क्लैरिटी मिल जाएगी हमें। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करें, इन टीम्स ने ऑलरेडी मैचेस खेल रखे हैं। अगर आप देखोगे मैच फाइव इन्हीं टीम्स का मैच था, पहला हेड टू हेड इस साल का। गयाना ने 146 किए, जिसे सेंट किट्स एंड नेविस ने काफ़ी ईजीली चेस कर लिया। 147 पे टू थे उनके। दस में से छह विकेट फास्ट बॉलर्स को, चार स्पिनर्स को। अगर आप देखोगे नवीन उल हक ने आउट किया था रदरफोर्ड को, इमरान ताहिर ने एवन लुइस को, डोमिनिक ड्रेक्स तीन विकेट लेके गए थे जिन्होंने शोएब मलिक, ओडियन स्मिथ और ताहिर को आउट किया था। फवाद अहमद ने यहाँ पे हेमराज को आउट किया था, नवीन उल हक को। फेबियन एलन ने निकोलस पुरान को, ड्वेन ब्रावो ने हैटमायर को। परफॉर्मर्स में हफीज ने 38 किए थे, बट हफीज ये मैच मिस करेंगे। हेमराज ने 39 किए थे, Lewis 62, Devon Thomas 55, Dominic Drakes तीन विकेट, फवाद अहमद दो विकेट। साथ ही साथ दोस्तों एक और मैच इन्होंने मैच नंबर एट खेला था, यानी हेड टू हेड दूसरा इस साल का इनका। गयाना ने 166 किए, फिर से सेंट किट्स एंड नेविस ने चेस किया और फिर से उन्हीं प्लेयर्स की बदौलत Evin Lewis 30, Devon Thomas 31, Hafeez के 70 थे बट खेलेंगे नहीं इस मैच में, हेटमेयर के 52 थे, पॉल वैन मेकरन के दो विकेट थे और रदरफोर्ड के 59 not out थे। अभी आपको इन दोनों मैचेस की सेपरेट बैटल भी नीचे दिखाऊंगा, आपको मजा आएगा। लेकिन कुल मिला के सारे मैचेस जब आप ऑब्जर्व कर लोगे दोस्तों, मैंने हर मैच लिखा है आपके लिए थर्टीएथ तक, तीस ही मैच हुए अभी तक, 403 में से 241 विकेट्स फास्ट बॉलर्स को मिली हैं, 139 स्पिन बॉलर्स को। तो फास्ट बॉलर्स पे थोड़ा ज़्यादा रिलाई कर सकते हो। रिसेंट टाइम्स में आप देखोगे स्पिनर्स अच्छा कर रहे थे, विकेट्स बहुत ड्राई हो गए थे ओवर यूज होने की वजह से। पर्टिकुलरली मैच 24 तक आप देखोगे स्पिनर्स ने काफ़ी अच्छा किया। लेकिन दोस्तों मैच 25 में एक नई पिच आई, एक दिन की छुट्टी ली गई, एक दिन कोई cpl का मैच नहीं था, तीन तीन मैच थे फिर सेम डे पे, और आप देखोगे फास्ट बॉलर्स ने अच्छा किया, रन्स भी बने क्योंकि विकेट का जो नेचर था उसको इंप्रूव करने की कोशिश करी गई, पानी दिया गया काफ़ी ज़्यादा। वही चीज़ आप फाइनल स्टेज से पहले मान सकते हो। अब तो मैच भी आज दो हैं, कल एक है, लेकिन आज बहुत अच्छे से विकेट प्रिपेयर की गई होगी और हमें न्यूज़ जो होगी पहले मैच के टाइम पर साढ़े सात से पहले भी आपको दूंगा और सेकंड मैच से पहले पिच में जो बदलाव है वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है। गयाना के लिए दोस्तों दस में से छह विन है अभी तक, टीम ने अच्छा किया, सामने की टीम ने भी दस में से छह ही मैच जीते हैं। लेकिन हेड टू हेड में किसका बैटल ज्यादा अच्छा है, Saint Kitts and Nevis Patriots ने दोनों के दोनों मैच चेस किए थे।
गयाना के आगे। दोस्तों ब्रेंडन किंग लास्ट मैचेस में आप देख रहे हो परफॉर्मेंस नहीं आया है, पूरे टूर्नामेंट में एक बार ही हमने उनको लिया है, एक ही बार ही उन्होंने रन्स किए हैं, जिस मैच में हमने पिक किया था 77 रन किए थे, ठीक है। हेमराज ने उसके अलावा कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दी है, एक देखोगे 105 not out, plus यहाँ पे आप देखोगे ना इन्होंने कुछ मैचेस में ना बॉलिंग करी है, पर्टिकुलरली लास्ट मैच में एक विकेट था। यहाँ पे इनको भी आप टीम में रखोगे तो बेहतर ही रहेगा because bowling कर रहे हैं। हेटमायर है टीम के सबसे आप कह सकते हो काबिल बल्लेबाज, लेकिन अभी तक परफॉर्मेंस उस कहते हैं ना कि एक मेन प्लेयर से हाई एक्सपेक्टेशन है, उस लिहाज का नहीं आया है। शोएब मलिक से भी उस लिहाज का परफॉर्मेंस नहीं आया। बड़ा मैच है, देखते हैं क्या करते हैं। बाकी पुरान 75 not out किए सेकंड लास्ट मैच में, और लास्ट मैच जिसके नाम था पूरा का पूरा Romario Shepherd 72 not out. अगर आपने वो इनिंग्स नहीं देखी बहुत कुछ मिस किया। यही रीज़न था, यही कैपेबिलिटी थी कि आज तक जितने भी गयाना के मैचेस हैं मैंने एक भी मैच में इनमें ड्रॉप नहीं किया। फर्स्ट मैच में ये तीन, थ्री टू फोर विकेट्स लेके गए थे, तब भी मेरी टीम में थे ये। बाकी यहाँ पे अब हम देखना चाहेंगे मोहम्मद हफीज़ को, तो बाई चांस खेल जाए तो ठीक है, वैसे तो ये पाकिस्तान आ गए हैं, नहीं खेलेंगे बिकॉज पाकिस्तान का जो कुछ प्लेयर्स हैं जो वर्ल्ड कप में सिलेक्टेड हैं उनको वापस बुला लिया गया है। इमाद वसीम से नाराज़गी भी जताई थी कुछ मोहम्मद हफीज़ ने, क्योंकि उनको अलाउ कर दिया था खेलना सीपीएल में, लेकिन बुला लिया था मोहम्मद हफीज़ को। चलो अब देखते हैं कि आज क्या होता है। गयाना के लिए बॉलिंग में by far Romario Shepherd, Odean Smith main bowlers रहे हैं, दोनों ने विकेट्स अच्छी खासी लिए हैं। इमरान तहीर भैया लास्ट ही मैच में दो मेडन डाल दिए, विकेट भी निकाल ली। इमरान तहीर तो भैया लेजेंड है, आपको पता ही है। गुदाकेश मोती ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी है, इनके जो टॉप फोर बॉलर्स हैं बेस्ट हैं, और नवीन उल हक, हेमराज और शोएब मलिक भी कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं गेंद से। गयाना के full stats plus info, each and every player का स्टैट्स आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों। किसी भी प्लेयर का आप स्टैट्स देखना चाहो बस आप ये देख लो, आपको पता लग जाएगा। आप देखो मलिक जैसा प्लेयर जिसके दस हज़ार से ऊपर टी ट्वेंटी रन है, I think fourth highest scorer है ये टी ट्वेंटी में, अगर मैं सही हूँ तो फोर्थ नहीं तो थर्ड, पोलार्ड इनसे ऊपर है। तो वो चीज़ का देख के चलना कि यार परफॉर्मेंस दे सकते हैं, बड़े मैच के प्लेयर हैं और दस मैच एक ही पिच पर खेलना जानते हैं कि विकेट स्लो है, शायद आपको ये forty ball forty run type knock इस मैच में दे दें, ऐसा कुछ आप एक्सपेक्ट कर से, कर सकते हो इनसे। बाकी लास्ट सीजन के परफॉर्मर्स देख लो एक बार, टॉप स्कोरर्स हेटमायर का नाम आएगा और टॉप विकेट टेकर्स भी देख लो, ठीक है। अब तो आप इस सीजन का ही देखो वो बेहतर है, बट पिछले साल का भी लिखा हुआ है तो आप देख सकते हो अगर कोई नज़र डालना चाहे। सेंट किट्स एंड नेविस भी ठीक उन्हीं टीम की तरह अपने राइवल्स गयाना की तरह दस में से छः मैच जीती है। अगेन हेड टू हेड में एडवांटेज था, दो बार जीती थी, लेकिन यहाँ पे टोटल रिकॉर्ड में नंबर थ्री पोजीशन पे सेंट किट्स एंड नेविस है, courtesy of net run rate Guyana number two पे है। एवन लुइस देखोगे दोस्तों एक सौ दो नबाद और लास्ट मैच में देखोगे खेले नहीं थे, लेकिन इनका रिसेंट फॉर्म आप एक सौ दो नबाद देखो, पचहत्तर देखो, तिहत्तर देखो, लाजवाब है। डिवॉन थॉमस अच्छा खेल रहे हैं, time to time slow start दे देते हैं, लेकिन इनको जो ज़रूरत है वही कर रहे हैं। गेल, लुइस, रदरफोर्ड के अराउंड इनको एक ऐसा प्लेयर चाहिए जो आराम से खेले, थॉमस वो रोल कर रहे हैं। ड्वेन ब्रावो हैं, अच्छा कर रहे हैं, लेकिन गेंदबाजी से अभी तक बॉलिंग में आप देखोगे आखिरी दो मैचेस में कमबैक नहीं करी है, बॉलिंग नहीं करी है अपने कुछ इंजरीज की वजह से। आज अगर बॉलिंग कर जाए फिर तो देखो मेन है, लेकिन अब यही तो सारी समस्या, बॉलिंग करेंगे कि नहीं। अब आप देखो दोस्तों जोशुआ डे सिल्वा पचास के लास्ट मैच में क्विक आप कह सकते हो रिस्ट वर्क है इनका, तेजी से रिस्ट वर्क करते हैं, भागते भी अच्छे से हैं और विकेट कीपर है तो यार रिस्ट वर्क तो अपने आप अच्छा होगा, wicket keepers are known for their wrist work, ठीक है।
फैबियन एलन देखोगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं, परफॉर्मेंस आप देखोगे बल्ले से ज़्यादा नहीं आया है, बट काम कर सकते हैं, विकेट टेकर भी हैं तो बॉलिंग भी अच्छी करते हैं। बॉलर्स में इनके पास ऑप्शंस बहुत है, पॉल वैन मिकरन की जगह टीम अगर चाहे नसीम शाह को भी ला सकती है, फवाद की जगह अगर नसीम शाह को लाना चाहे टीम ला सकती है। तो ये कुछ चेंजेस हैं जो टीम कर सकती है। Top wicket taker Dominic Drakes, Dwayne Bravo obviously, but last कुछ मैचेस में बॉलिंग नहीं कर रहे हैं इंजरी की वजह से। पॉल वैन मिकरन है आठ विकेटें, फैबियन एलन, फवाद अहमद, जगेसर हैं। रिसेंट मैचेस में जॉनरस जगासर भी अच्छे खेले हैं, तो ये भी है स्पिन बॉलर खेल सकते हैं। अब देखना रहेगा कि क्या एक फ्रेश विकेट पे यहाँ पे एक स्पिनर कम करके एक फास्ट बॉलर को टीम बढ़ाती है, वही मुझे लग रहा है कि टीम करेगी। अब Saint Kitts and Nevis Patriots की बॉलिंग के जो हम ऑब्जर्व करेंगे तो आपको दिखेगा क्रिस गेल ने भी एक ओवर डाल रखा है, तो वो हर मैच में नहीं होगा, बट मे बी वन और टू ओवर अगर स्पिन हो विकेट तभी ये डाल सकते हैं, ज़्यादा खास ध्यान मत देना। Saint Kitts and Nevis Patriots के फुल स्टैट्स आपको दिख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे, ईच एंड एवरी प्लेयर का रिकॉर्ड, स्टैट्स के साथ साथ आपको लास्ट सीजन के परफॉर्मेंस प्लेयर मैचअप्स देखते हैं दोस्तों एक बार। तो सेंट किट्स एंड नेविस के बल्लेबाज गयाना के बॉलर्स के आगे क्रिस गेल देखोगे, मलिक के आगे तीन बार आउट है, तहीर के आगे तीन बार, हफीज़ को इग्नोर कर दो, ठीक है, खेलेंगे नहीं हफीज़। सेम चीज़ इवन लुइस इमरान तहीर के आगे बहुत बड़ा स्ट्रगल है, शोएब मलिक के आगे भी दो बार आउट है, लेकिन इमरान तहीर के आगे ना दो बार इस सीजन में ही आउट हो गए हैं। दोनों मैचेस में इन्होंने आउट किया लुइस को, हालांकि लुइस ने कुछ शॉट्स भी लगाए इनको, बट तहीर तंग कर लेते हैं लुइस को। ड्वेन ब्रावो देखोगे मलिक के आगे एक बार विकेट है, डिवॉन थॉमस इमरान तहीर के आगे विकेट है, इंक्लूडिंग एक बार इस सीजन, और आसिफ अली का तो बहुत ही बड़ा स्ट्रगल है इमरान तहीर के आगे 2021 में दो बॉल में एक बार आउट हुए हैं और टोटली 25 गेंद में तीन बार। जबकि गयाना के बल्लेबाज देखोगे दोस्तों ब्रेंडन किंग का कॉट्रेल के आगे स्ट्रगल है, इस साल भी देखोगे पहले मैच में आउट हुए थे कॉट्रेल पे। ब्रावो के आगे एक विकेट है, हेमराज का ठीक रिकॉर्ड है, लेकिन फवाद के आगे मैच वन में आउट हुए थे, और शिमरॉन हेटमेयर के आगे ड्वेन ब्रावो ने आउट विकेट लिया था और टोटली भी दो बार आउट किया है। उस टाइम पे एक ही गेंद में इनको आउट कर दिया था, पहली ही गेंद पे मैच वन में। निकोलस पुरान का ब्रावो के आगे स्ट्रगल है, मलिक का ब्रावो के आगे स्ट्रगल है। अब देखो ब्रावो बॉलिंग करेंगे कि नहीं पता नहीं है, पता लगता ही आपको बता दूंगा, जैसे मैंने उस दिन बताया था बॉलिंग नहीं करेंगे, उन्होंने खुद बोल दिया था जब कैप्टन का इंटरव्यू होता है, लेकिन उस टाइम पे बोल दिया। आज बोलेंगे कि नहीं कि हम बॉलिंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे, क्या करेंगे ब्रावो वो नहीं कह सकते। होपफुली बड़ा मैच है तो शायद आपको करते देख भी सकते हैं। फर्स्ट हेड टू हेड का जो मैच था वो ये है, सेकंड हेड टू हेड ये है। मैंने उस मैच में जितने भी विकेट्स थे आपको मैचअप्स लिख के दिए हैं, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किसने किसको आउट किया था। तहीर का आपको दिखेगा, यहाँ पे भी लुइस को आउट किया, यहाँ पे भी लुइस को आउट किया, हालांकि यहाँ पे लुइस ने कुछ रन भी कर दिए थे इनको। नवीन उल हक ने यहाँ ब्रावो को आउट किया सेकंड मैच में, फेबियन एलन ने हेमराज को किया। इस हिसाब से आप ये रीड कर सकते हो। मैंने स्पेशली दोनों मैचेस का डेटा आपके लिए लिखा है। दोस्तों जब आप विकेट कीपिंग सेक्शन पे आएंगे आपको Nicholas Pooran, Joshua da Silva, Devon Thomas, Anthony Bramble मिलेंगे। अब डिवॉन थॉमस भी खेल सकते हैं, जोशुआ डिसिल्वा भी खेल सकते हैं और निकोलस पुरान तो खेलेंगे ही। बेस्ट बल्लेबाज इनमें से इजीली आप कह सकते हो कि यहाँ निकोलस पुरान है, लेकिन अगर यहाँ पे जोशुआ डिसिल्वा ओपनिंग कर रहे हैं या बाई चांस डिवॉन थॉमस तो उनको भी ले सकते हो, आपके लिए क्रेडिट सेवर भी बन जाएंगे। दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में मैंने यहाँ पे लिया है सबसे पहले हेमराज को। हल्का सा एडवांटेज ये है कि ये एक से दो ओवर कर सकते हैं, वरना आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। एवन लुइस को मैंने लिया है, लास्ट मैच में नहीं खेले इसलिए लोगों ने ड्रॉप किया, बट खेलेंगे इस मैच में। क्रिस गेल को मैंने लिया है दोस्तों। क्रिस गेल एक काफ़ी अच्छे प्लेयर है, सबको ही पता है, यूनिवर्स बॉस है, थोड़ा सा फॉर्म से जूझ रहे हैं, अगर आपको नहीं लेना आप शेरिफ एंड रदरफोर्ड के साथ जा सकते हो या आप किसी और बल्लेबाज को ले सकते हो जैसे शिमरॉन हेटमेयर। इनफैक्ट क्या करते हैं, हेमराज की जगह अभी हेटमायर को ही कर लेते हैं because Hetmyer मेरे हिसाब से ज़्यादा काबिल खिलाड़ी हैं। हेमराज पास जस्ट एवरेज यहाँ पे आप कह सकते हो कि बल्लेबाजी तो है लेकिन एक दो ओवर का एडवांटेज जरूर है, तो ये चेंज अगर हमें करना रहेगा तो हम कर सकते हैं। ब्रेंडन किंग का ध्यान रखना, ठीक प्लेयर हैं, कार्टर नहीं खेलेंगे मोस्ट लाइकली ये मैच, पिछला खेले थे बट इस मैच में लुइस वापस ही आएंगे और मलिक को ओनली फॉर ग्रैंड लीग्स रखेंगे हम, ठीक है। ऑलराउंडर्स में ओडियन स्मिथ ने रेगुलर बॉलिंग करी और विकेट्स लिया है, उनको जरूर लेंगे। डोमिनिक ड्रेक्स को लेंगे, बॉलिंग अच्छी करी है इन्होंने सेंट किट्स एंड नेविस से। फेबियन एलन को लेंगे, गुड ऑलराउंडर, वेस्ट इंडीज के इंटरनेशनल वर्ल्ड कप स्क्वाड में भी हैं। और ड्वेन ब्रावो क्योंकि लास्ट कुछ मैचेस में बॉलिंग नहीं करी, मैं अभी के लिए लीव कर रहा हूँ इनको, आपको लेना है तो लेना, बिल्कुल कोई आपको मना ही नहीं है, लेकिन फिर ये देखना कि बॉलिंग का शौर नहीं है, करते हैं तो ऑब्वियसली ब्रावो बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं। गुदाकेश मोती को दोस्तों मैंने ले लिया है, वैसे तो बहुत अच्छे स्पिन डाल रहे हैं, स्टार्टिंग में ही वो निकल जाते हैं कई बार तो विकेट शायद ना मिले, बट वो आप देखोगे ना तो एवन लुइस जैसा प्लेयर को भी तंग कर सकते हैं, इतनी कैपेबिलिटी मोती में है। बॉलिंग में मेरे पास यहाँ पे तीन चॉइसेस तो स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, Romario Shepherd, Imran Tahir. In fact दो चॉइसेस स्ट्रेट फॉरवर्ड है, Romario Shepherd, Imran Tahir. Third choice मुझे फवाद, नवीन और इवन और कोई जैसे पॉल वैन मीकरन में लेनी होगी। अब दोस्तों कॉट्रेल के इस मैच में चांसेस है खेलने के, वो भी बड़े प्लेयर हैं, बट एक्सपीरियंस देखते हुए मैं यहाँ पे थोड़ा सा प्रेफरेंस दे रहा हूँ नवीन उल हक को, because ये प्लेयर गयाना के लिए डेथ बॉलिंग करता है। जस्ट ये देखते हुए मैंने नवीन उल हक को पिक किया है। दोस्तों अगर आपको लगे कि मैंने यहाँ से इस टीम के बॉलर कम लिए हैं तो आप इस टीम के यानी सेंट किट्स एंड नेविस के दो बॉलर समझ सकते हो मेरी टीम में हैं, ड्रेक्स और एलन, तो छः से सात ओवर तो ये मुझे करके देंगे ही। फिर भी अगर आपको लेना है तो आप नवीन उल हक की जगह कॉट्रेल अगर खेलते हैं कॉट्रेल को ले लेना, या आप नसीम शाह को ले सकते हो या पॉल वैन मीकरन को, कोई कमी वाली बात नहीं है, ये चेंज आप कर पाओगे। मैंने अपनी टीम ये रखी है, इसमें चेंजेस हो सकते हैं आफ्टर लाइनअप स्पेशली, और ब्रावो को अगर पता लगता है कंफर्म कि यार बॉलिंग करेंगे कि नहीं तो हम कर सकते हैं चेंज। सीवीसी मेरे यहाँ पे दोस्तों मेरे कैप्टन रहेंगे यहाँ पे विदाउट, देखो विदाउट हेजिटेशन वाला यहाँ पे कैप्टन नहीं है, यानी कि जैसे लास्ट मैच में नारायण थे, चेस थे, काफ़ी लोगों के वही कप्तान रहेंगे। इस मैच में काफ़ी डिफरेंट कैप्टन भी आपको मिल सकते हैं। मैं आपको बता दूं तो लुइस, फैबियन एलन और यहाँ पे डी ड्रेक्स अच्छे रहेंगे। ओ स्मिथ भी काफ़ी कॉमन कैप्टन है, आप इनको भी कर सकते हो। मैंने क्या किया अभी के लिए फैबियन एलन को कैप्टनसी दी है और वाइस कैप्टनसी ओडियन स्मिथ को, आप इवन लुइस को भी रख सकते हो।